दुर्गजिले के नगर पंचायत धमदा छेत्र में स्टेडियम के संधारन कारे हेतू 99 लाक रुपए से होने वाला है इस हाइटेक स्टेडियम का टेंडर कारे पूर्ण हो चुका है जो नगर पंचायत की 14 मई को संपन हुई परिशत की बैठक में नियूंतम दर की स्विक्रिती एवं विचार विमशकर निर्णाय हेतू रखा गया था इस पर निर्णाय लेने से पुर्व इस्टेडियम पर मिट्टी फिलिंग का कारे आरंब हो चुका है जिस पर अभी से सवाल या निशान उठना आरंब हो चुका है गौर्दलबे की धमदा नगर पंचाइत इलाके में सर्वस्विधायुक्त हाइटेक स्टेडियम की आउनलाइन टेंडर पर उसकी गोपनीता पर प्रश्न चिन उठता दिख रहा है इस बात की जानकारी मुखे नगरपाली का अधिकारी का होना समझते परे है पाशत अरुनी दानी ने अधियक्ष वाधिकारियों के खिलाप भरस्टाचार का गंभीर आरोप भी लगाया है आप देख सकते हैं कि स्टेडियम के अंदर सैक्रो ट्रक मिट्टी रेली हुई है और फिलिंग का कारे भी लगभग पुरा हो जुगा है बता दे कि जब ठेकेदार को कारे का आदेश दिया ही नहीं गया तो फिर मिट्री फिलिंग का कारे किसके द्वारा किया जा रहा है और ठेकेदार को फाइदा कहुँचाने का काम किसके द्वारा किया जा रहा है ये समझ से परे है जवाबदार प्रशासने कामला जवाब देने से कत्रा रहे हैं इस मामले की तहट तक अगर जाएं तो भरस्टाचार की पोल खुल जाएगी मट्टी डालके रेडी कर दिया गया है मट्टी से पूरा फिलिंग कर दिया गया यह तो धांदली के तरफ भी इशारा प्रतीत होता है मेरे हिसाब से पूर के जो नगरपाली का अध्यक्ष के परिवार के हैं Humult किम कर दिया गया है तो पहले कारिया देश के पहले पूछना चाहूंगा नगरपाली का अध्यक्ष announcements कि क्यों मिट्टी किसके आधेश मेन नगरपंक्ट अध्यक्ष द्वारा पूरी तरह से तेंडर की गोपनीता किअंख्यों करके अपने रिष् 기대 व को दोस्तों को Grand A.C.N. News के लिए लाला सिंग ठाकुर की रिपोर्ट